आगे बढ़ने से पहले हमारे आपसे प्रार्थना है आप टेली का अधूरा ज्यान प्राप्त करना चाहते हैं या उसके विद्वान बनना चाहते हैं तो हमारा आपसे निवेदन है इस वीडियो सिरीस की सभी वीडियोस को एक एक करके क्रमा नुसार ही देखें वीडियोज को क्रमा नुसार देखने के दो तरीके हैं पहला है हमारी वेबसाइट द्वारा और दूसरा हमारे यूट्यूब चैनल की प्ले लिस्ट द्वारा टैली के इस वीडियो सिरीज के आज के अध्याय में हम आपको बताएंगे कि किसी भी ट्रांसक्शन को देख कर कैसे पहचाने कि उसे टैली में किस वाउचर में रिकॉर्ड करना है इसके पहले की दो वीडियो में हमने आपको सोर्स डोक्यूमेंट्स और टैली में अकांटिंग वाउचर क्या हैं और उनके उप्योग के बारे में बताया था आज हम उसी आधार पर आगे प्रैक्टिस करने जा रहे हैं हमने आपको manual accounting की process के बीच journal के बारे में बताया था और वहां कुछ transactions भी बताये थे उन में से कुछ transactions और दूसरे कुछ और transactions हम आपको यहां बता रहे हैं और इन्हें देखकर आपको यह निर्ने करना है कि किस transaction को किस voucher में record करेंगे हम आपको एक-एक transaction दिखा कर सोचने के लिए 10 seconds का समय देंगे यदि आप सही ने-ने कर पाते हैं तो बहुत अच्छी बात है नहीं तो हम तो आपको बताएंगे ही कि कौन सा transaction किस voucher में record होगा तो चलिए एक-एक करके transaction देखते हैं पहला transaction है एक अप्रेल को हम व्यापार प्रारंब करने के लिए एक लाख रुपए नकत पुणजी यानि capital लाए अब आप सोचिए कि ये transaction किस voucher में record होगा चलिए अब हम आपको बताते हैं यहाँ पुणजी के रूप में नकदी आई है और जैसा कि हमने आपको बताया था कि नकद या बैंक के माध्यम से कोई भी प्राप्ति होती है तो इस तरह के transaction को receipt voucher में record किया जाता है दूसरा transaction 5 April को हमने 20,000 रुपए State Bank of India में नकद जमा करके खाता खोला अब आप सोचिए ये किस voucher में जाएगा अब हम आपको बताते हैं इस transaction में नकद रुपए bank में जमा किये गए हैं और जैसा कि हमने आपको बताया था cash account से bank account में या bank account से cash account में रुपए आता या जाता है तो इस तरह की transaction को contra voucher में record किया जाता है अगला transaction है 6 April को राम शर्मा को नकद 2000 रुपए उधार दिये यहां हमने राम शर्मा को नकद रुपए दिया है और जैसा कि हमने आपको बताया था नकदी या bank के माध्यम से कोई भी payment किया जाता है तो इस तरह की transaction को payment voucher में record किया जाता है अगला transaction है 6 April को व्यापार के लिए 51,000 का माल नकद खरीदा इस transaction को देखने से ही सपष्ट है कि खरीदी की गई है इसलिए इस transaction को purchase voucher में record किया जाएगा next transaction 6 April को हमने जो माल खरीदा था उसका गाड़ी भाड़ा 100 रुपए नकद दिया देखिए यहां नकद खुकतान किया गया है यानि इस transaction को payment voucher में record किया जाएगा अगला transaction है हमने जो माल खरीदा था उसे 7 April को 75,000 रुपए में नकद बेश दिया इस transaction को देखने से ही सपश्ट है कि माल को बेचा गया है इसलिए इस transaction को sales voucher में record किया जाएगा 10 April को हमने State Bank of India का 23,000 रुपए का चेक देकर motorcycle खरीदी अब यहां पर motorcycle खरीदने के लिए bank से भुकतान किया गया है इसलिए इस transaction को payment voucher में record किया जाएगा अगला transaction है एक मई को हमने मोहन को अप्रेल माह की तनख़ा 5000 रुपए State Bank of India के चेक से दी यहां हमने कर्मचारी की तनख़ा का भुकतान बैंक से किया है इसलिए इस transaction को payment voucher में record किया जाएगा एक मई को हमने जो माल किसी व्यक्ति को अशुक ट्रेडर्स से दिलवाया था अशुक ट्रेडर्स से हमें उसका commission 5000 रुपए चेक द्वारा प्राप्त हुआ जो हमने State Bank of India के खाते में deposit किया दिखिए यहां हमें check के माध्यम से commission प्राप्त हुआ है मतलब हमें प्राप्ती हुई है इसलिए इस transaction को receipt voucher में record किया जाएगा एक मही को हमने super market से 10,000 रुपए का माल उधार खरीदा इस transaction को भी देखने से सपश्ट है कि खरीदी की गई है इसलिए इस transaction को purchase voucher में record किया जाएगा next transaction देखते हैं तीन मही को हमने super market से जो माल खरीदा था उसे मोहन ट्रेडर्स को 15,000 रुपए में बेश दिया यहां पर इस transaction को देखने से ही इस पश्ट है कि माल को बेचा गया है इसलिए इस transaction को sales voucher में record किया जाएगा अगला transaction हमने 15,000 रुपए का जो माल मोहन ट्रेडर्स को बेचा था वो खराब होने से मोहन ट्रेडर्स ने हमें 5 मई को वो माल वापस कर दिया इस transaction को दियान से देखें तो हमने जो माल बेचा था खराब होने से वो खरीदार्स ने वापस कर दिया यानि यह sales return है और जैसा कि हमने आपको बताया था कि sales return को हम credit note voucher में record करेंगे अगला transaction देख लेते हैं आठ मई को आशा एंटर्प्राइजस से हमने 25,000 रुपए का furniture उधार खरीदा इस transaction में उधार furniture खरीदा गया है यानि खरीद तो हुई है पर यह खरीद fixed assets की है और जैसा कि हमने आपको purchase voucher में समझाया था कि इस तरह की खरीद को हम purchase voucher में record नहीं कर सकते तो फिर इस transaction को कहा record करेंगे हमने आपको journal voucher में बताया था कि यदि कोई ऐसी वस्तू हम उधार खरीदते हैं यदि नकत खरीदा होता तो इस transaction को हम सीधे payment voucher में record करतें अब है अगला transaction आठ मई को मोहन ट्रेडर्स से हमें जो माल वापस आया है उसे हमने सुपर मार्केट से 10,000 रुपे में खरीदा था उस माल को हमने वापस सुपर मार्केट को भेज दिया यहां हमने जो माल सुपर मार्केट से खरीदा था वो उसे ही वापस कर दिया है यानि खरीदा हुआ माल वापस कर दिया है तो यह हुआ पर्चेस रिटन और जैसा कि हमने आपको बताया ही था कि पर्चेस रिटन को हम डेविट नोट वाउचर में record करते हैं नेक्स ट्रंजिक्शन है दस मही को हमने स्टेट बैंक ओफ इंडिया से चेक द्वारा पांच हजार रुपय नकद निकाले इस ट्रंजिक्शन में बैंक से नकद रुपया निकाला गया है और जैसा कि हम आपको बता चुके हैं cash account से bank account में या bank account से cash account में रुपया आता या जाता है तो इस तरह का ट्रंजिक्शन कॉंटरा वाउचर में record किया जाता है आखिरी ट्रांजिक्शन देखते हैं हमें अशुक ट्रेडर्स से जो कमिशन का 5000 रुपए का चेक प्राप्थ हुआ था वो 12 मैं को बैंक से डिसॉनर होकर यानि चेक बाउंस होकर वापस आ गया यहाँ इस ट्रांजिक्शन में चेक डिसॉनर हो गया है अब आप सोचें कि इस ट्रांजिक्शन को हम कौन से अकाउंटिंग वाउचर में रिकॉर्ड कर सकते हैं ना तो यह पेमिंट है ना रिसीट है ना खरीद है और ना ही विक्र है तो यहाँ ध्यान दे हमने आपको बताया था कि ऐसे ट्रांजिक्शन जो किसी वाउचर में रिकॉर्ड नहीं हो पाते हैं उन्हें जर्नल वाउचर में रिकॉर्ड किया जाता है तो यह ट्रांजिक्शन रिकॉर्ड होगा जर्नल वाउचर में इस वीडियो में हमने ट्रांजिक्शन कैसे पहचानते हैं यह सीखा अगली वीडियो में हम आपको company features जिसकी shortcut की F11 है और configuration जिसकी shortcut की F12 है के बारे में बताएंगे इन दोनों के बारे में समझना अतियावश्यक है क्योंकि tally में काम करते समय हमें बार बार इंके मदद लेनी होती है और इसके बाद हम tally में transaction record करना शुरू करेंगे आपकी सुविधा के लिए हमने नीचे description में एक PDF दिया है